हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO A55 के how to reset camera के बारे में कि कैसे आप लोग कैमरा को रीसेट करेंगे। कैमरा रीसेट करने से पहले मैं आप लोग में से काफ़ी सारे लोगों को ये डाउट क्लियर कर दूँ। काफ़ी सारे लोग ये बोलते हैं कमेंट्स करके कि भाई अगर हमने कैमरा को रीसेट किया तो जो भी हमने फ़ोटोज़ क्लिक किया है, वीडियोस रिकॉर्ड किया है, सेल्फी वगैरह क्लिक किया है, तो कहीं वो तो डिलीट नहीं हो जाएगी। तो देखिए वो सब पे बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं पहुंचेगा। जो भी आप लोगों का डाटा रहता है वो बिल्कुल सेफ रहेगा, कुछ भी डाटा यहाँ पे डिलीट आप लोग का नहीं होगा। और रीसेट करने के बाद क्या आप लोग को फ़र्क नज़र आएगा वो भी मैं आप लोग को इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यहाँ पे कैमरा ओपन कर लेना है। कैमरा ओपन करने के बाद हमें कैमरा की सेटिंग्स में जाना है, जो कि देखते हैं ना यहाँ पे राइट साइड में टॉप पे, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए रीसेट करने के बाद होता क्या है, यहाँ पे आ गया ना ऑप्शन एकदम बॉटम में रिस्टोर टू डिफ़ॉल्ट का, इसको हम क्लिक कर दिए, यहाँ से हमने इसको रिस्टोर कर दिए। लेकिन अभी भी आप लोगों को पता नहीं चला होगा कि यहाँ पे हुआ क्या। तो देखिए जैसे यहाँ पे ये कैमरा की सेटिंग्स है, ओके। अब जैसे यहाँ पे रेजोल्यूशन की बात करें हम, ये डिफ़ॉल्ट में रेजोल्यूशन दिया यहाँ पे टेन एटी पी का, अगर हम इसको चाहे सेवन ट्वेंटी पी कर दिए हमने, ओके, सेवन ट्वेंटी पी कर दिया, या फिर जो हमने लोकेशन सेट कर दिया है, वॉल्यूम बटन में क्या क्या होना चाहिए, एडवांस सेटिंग में क्या क्या होना चाहिए, यहाँ पे अगर जो भी हम चेंजेस करते, मतलब कुल मिला करके सेटिंग्स में अगर जो भी हम चेंजेस करते हैं और अगर हम इसको रिस्टोर करते तो सबसे डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। जैसे सेवन ट्वेंटी पी किए थे टेन एटी पी हो गया, मतलब यहाँ पे बेसिकली जो है कैमरा की सेटिंग्स ही रीसेट होती है, रिस्टोर में होने के बाद वो डिफ़ॉल्ट में हो जाती है। तो इस टाइप का यहाँ पे इफेक्ट पहुँचता है रिस्टोर करने के बाद। काफ़ी सारे लोग इसको रिस्टोर करते हैं, कभी कभार क्या होता है कैमरा प्रॉपर तरीके से काम नहीं करता तो रिस्टोर का यूज़ करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, Jai Mata Di.